हुआ है फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त तो आध से हम एक इंपॉर्टर चाप्टर्टर फोर केमीकल इंजिनियर मेकेनिकल इंजिनियर वह है पॉंप एंड लान साइजिंग इसके उपर हम टुटरिल चालू करने वाले हैं तो मेरा यह टुटरियल रोकेमिकल इंजिनियर जो भी पर सनो उसके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टन रहेगा तो इस वीडियो में तो हम खाव वाट इज पॉंप एन उसके बेसिक टाइप से उसके उपर डिसकस करने वाले इसके बात जो वीडियो आए बनाऊँगा मैं इसके उपर जो लेक्चर रहेगे उसमें हम उसके पॉंप के बेसिक टाइपस क्या पॉंप का इमोशी पंप का डाटाशीट कर बनाती है लाइन सैजिंग कर शेकरते हैं सेलेक्शन आप लाइन कैसे होता है वो पूरा डिट्रिल्स पर पड़ेगे लेकिन उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेग प्लीज सब्सक्राइब माइच चैनल लाइक किजिए सेट्स किजिए आपके फ्रेंट्स के साथ कलिक के साथ कि आप भी नालेज गेन करें और दूसरों के भी गेन करें और आपका अगर कुछ क्वेरी हो तो कमेंट किजिए मैं उसका सोलुशन जरूर दोगा तो दोस्तों चलो क्या करते है कि अभी हम अपना आज गा जो टोपी के पंप एंड लाइं साइज इंड नमबर वन अज चालू करते है अधर मैं आए है और श्राटा आए कि वाटी ओड़िट आप ए चालूर चलूर अली को हम पंप केते है what are the types of pumps there are two types of pumps first a dynamic pumps second a positive displacement pump the pumps key two types a one is dynamic pump second is positive displacement pump yeah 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 kinetic energy provide to kinetic energy provide करने के वजज़े से क्या होता है उसको फ्लो मिल जाथ आए के वेलोसिटी मिल जाते हैं जिस वजए से लिक्वर एक जगा से दूसरी जगा पर ट्रांसफर होता है इस इस पॉंप के मेंली डो टाइप से एक रिजुँक्त पूप्प ऑफ्सेक्ण कंवोड़ीज पीड़ीचल्च सेंटर में सक्षन देते है कि होगा यह सक प्नलल맍क दिंक्टा सिंटर्च longtemps discharge , 90 degree में होता है , सेंट तर्म में रहता है शक्षकन और discharge रहता है एक छाक 90 degree में , इस यह होता है , नीश प्रम में पॉसीटिव इस प्रम में क्या होता है , इन इस पॉम पीक्स अमौन्ट ऑप लिक्विड ट्रांसपर होता एक फिक्स अमांट ही हर displacement में एक फिक्स अमांट अप लिक्वड ही ट्रांसपर होता है इसी विसे हम इसे पॉजिट्व डिस्प्लेटम पॉम्प कहते हैं जैसे की पिस्टान पॉम्प में क्या होता है हर मूब्मेट में उसके एक पिक्स अमांट अप जो भी उस पिस्टान में दिया प्रेशर में ज्दा आता है कि जहाँ पिफरेशर का अपट्रामर्म वहां पिश्टूडवी करते हैं तो positive displacement pump में एक safety देना बहुत ज़रुरी रहता है, उसके outlet में एक SRV लगाना बहुत ज़रुरी रहता है यह जो SRV यानि safety relief wall जो लगाते एक ज़्यादा pressure वहाँ पे बढ़ने नहीं देता है अगर pressure ज़्यादा बढ़ता है तो वो SRV pressure relief करेगा और positive displacement pump में कभी भी outlet close नहीं होना चाहिए, अगर outlet close होगा तो pressure इतना बढ़ जाएगा कि pump डामेज हो सकता है positive displacement pump के examples अगर ले जाए तो यह होए कि screw type pump, gear pump और piston pump यह main positive displacement type में examples है तो दोस्तों यह रहा आज का tutorial जिसमें हम pump के basic information types और what is pump यह जाने है next video में और next lecture रहेगा उसमें हम और details में जाएगे उसमें हम centrifugal pumps क्या रहता है और details में पढ़ेगे उसका data sheet कैसे बनाते है उसका flow requirement कैसे result करते है उसका head requirement कैसे result केता है और उसका और details ऐसे की what is NPSH available और NPSH required उसका calculation कैसे रहता है उसका head का selection कैसे जिता है pump का flow का selection कैसे किया जाता है उसका data sheet कैसे बनाते है इस बारे में हम जानेगे तो दोस्तों इसके लिए आपको मेरा चैनल को subscribe करना पड़ेगा ना पड़ेगा और share करना पड़ेगा अशा करता हूँ कि मेरा योडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आये तो इसको लाइक जरूर कीजिए सब्सक्राइब तो जरूर कीजिए और आपके फ्रेंड के साथ इसको शेयर भी किजिए तो चले दोस्तों फिर से मिलते तब तब के लिए बाए